हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने HOME TUITION पे। दोस्तों SSC CONSTABLE GD 2024 के लिए 20 फरवरी से लेके 7 मार्च तक एग्जाम कंडक्ट हुआ। 30 मार्च को कुछ सेंटरों पे दोबारा एग्जाम कंडक्ट हुआ। और दोस्तों लगातार बच्चों को 4 से 5 महीने का इंतजार करवा के 10 जुलाई को रिजल्ट डिक्लेयर हुआ, जिसमें तीन लाख, साढ़े तीन लाख के आसपास बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई हुए। और दोस्तों 10 जुलाई से अब तक 24 जुलाई हो चुका है। जो ये चर्चाएं थी कि भर्ती अब इससे आगे थोड़ा सा स्पीड से पकड़ेगी, थोड़ा जल्दी से कंप्लीट करवाया जाएगा, लेकिन अभी तक दोस्तों फिजिकल की डेट डिक्लेयर नहीं हुई है। और आपने दोस्तों फिजिकल डेट के संबंध में बहुत सारी वीडियो देखी होंगी, बहुत सारे नोटिस आपने देखे होंगे जो लगातार वायरल थे, जिसमें 21 जुलाई से फिजिकल की बात हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि आईटीबीपी फिजिकल करवाएगी। इसी बीच दोस्तों एक नया नोटिस वायरल हो रहा है और इसमें जो डेट यहां पे मेंशन है वो ये मान के चल रहे कि 99% ये बिल्कुल सही है। तो क्या है पूरी अपडेट जानने के लिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आप दोस्तों बीएसएफ एचसीएम की तैयारी कर रहे हैं, आपको बताए 1526 पद वहां पे हैं, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन। इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, कॉल नहीं करना, कॉल नहीं लगेगा। आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए और उसमें लिखिए बीएसएफ एचसीएम, हम ग्रुप बना के आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। ग्रुप में आपको ऐड करेंगे तो डेली जो हम क्लास लेंगे उसका लिंक आपको उसमें मिलेगा, डेली करंट अफेयर आपको उसमें मिलेगी, डेली न्यूज़पेपर आपको उसमें मिलेंगे, जीके के नोट्स मिलेंगे और बहुत सारी चीजें आपको उस ग्रुप में मिलेंगी। तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। आइए बात करते हैं SSC gd की। तो आप जानते हैं दोस्तों 46,617 पद हैं, ठीक है। और इनका जो रिजल्ट है दोस्तों वो डिक्लेयर हुआ था, आप जानते हैं, 10 जुलाई को। और दोस्तों आज हो चुकी है 24 जुलाई, यानी लगभग लगभग 2 सप्ताह से ज्यादा का टाइम गुजर चुका है और अब तक फिजिकल के बारे में किसी भी एजेंसी के पास से कोई मैसेज नहीं आया। आपको पता है कि आईटीबीपी को शुरुआत में ये एक टेंडर दिया गया कि आप वो एजेंसी हायर कीजिए जो रेडियो फ्रीक्वेंसी आरएफआईडी पे बेस फिजिकल करवाएगी। तो आईटीबीपी ने 2-3 कंपनियों से बात की और उनको बिड फाइनल करके सारा का सारा जो दारोमदार है वो सीआरपीएफ के हैंड ओवर कर दिया। और आप एक चीज और भी जानते हैं कि जब एसएससी ने रिजल्ट डिक्लेयर किया तो उसमें भी ये मेंशन था कि आगे का जो एडमिट कार्ड वगैरह का जो प्रोसेस रहेगा वो सीआरपीएफ की वेबसाइट से मिलेगा, ठीक है दोस्तों। यानी अब आपका जो फिजिकल है वो सीआरपीएफ के अंडर में होने वाला है। और मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि सीआरपीएफ में फिलहाल दोस्तों आप जानते हैं जो ट्रेडमैन की वैकेंसी थी उनके फिजिकल चले हुए हैं। ये शुरू हुए थे 10 जुलाई को और ये चलेंगे दोस्तों 10 अगस्त तक। हो सकता है कि एक दो दिन यहाँ पे रिजर्व डे हो, तो 10 अगस्त के बजाय ये 12 अगस्त या 13 अगस्त तक चल सकते हैं। और पिछली वीडियो आप उठा के देख लीजिए, मैंने आपको कहा था, और खाली पिछली वीडियो नहीं, हमने बहुत पहले से आपको कहा है कि आपके फिजिकल अगस्त से पहले नहीं है, अगस्त में होंगे दोस्तों। तो अब आपको ये क्लियरली लग रहा होगा कि अब जो आपके फिजिकल हैं वो 15 अगस्त के बाद ही होंगे, और जो इस नोटिस में डेट है वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूं। लेकिन उससे पहले आपको रिजल्ट थोड़ा सा ब्रीफ तौर पे हम दिखा देते हैं। 10 जुलाई को रिजल्ट ये डिक्लेयर हुआ 46,617 पदों के लिए दोस्तों। अगर हम यहां पे गर्ल्स की बात करें तो लगभग लगभग 38,328 लड़कियां यहां पे पास हुई हैं, ठीक है। इसी प्रकार अगर मेल की बात करें तो लगभग लगभग दोस्तों तीन लाख आठ हजार, ठीक है दोस्तों, तो लगभग लगभग तीन लाख चालीस हजार आप बच्चे मान सकते हैं कि कुल मिला के यहां पे पास हुए हैं। वैकेंसियां छियालीस हजार छह सौ सत्रह हैं, ठीक है। तो लगभग लगभग एक वैकेंसी पे सात से साढ़े सात गुना बच्चों को यहां पे इनवाइट किया है फिजिकल के लिए दोस्तों, ठीक है। और नीचे यहां पे हर स्टेट की कट ऑफ वगैरह दे रखी है, ये आपने ऑलरेडी देख ली है, ठीक है। अब चलते हैं उस नोटिस की ओर। तो यहां पे आप देखिए दोस्तों, ये नोटिस आपने कल भी देखा होगा, कल ही ये रिलीज हो गया था, मतलब वायरल हो गया था। लेकिन इस बार ये जो नोटिस है इसमें जो डेट मेंशन है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि 10 जुलाई से लेकर 10 अगस्त तक तो सीआरपीएफ में फिजिकल चल रहे हैं ट्रेडमैन के, उससे पहले आपका फिजिकल नहीं होने वाला है, ठीक है। यहां पे आप देखिए जो कांस्टेबल जीडी का और ये जो मेडिकल वगैरह का दिखाया हुआ है, next stage of subject recruitment process, PST, PET, document verification, detail medical examination and review medical examination of CBT qualified short candidate scheduled to be conduct on 18 अगस्त 2024 से लेके 28 सितंबर 2024 तक चलेंगे। यानी 18 अगस्त से 18 सितंबर एक महीना और 10 दिन और, लगभग 40 दिन का टाइम आपको दिया है इस नोटिस के अकॉर्डिंग फिजिकल के लिए। यानी लगभग लगभग सवा महीना आपका फिजिकल यहां पे चलने वाला है दोस्तों, ठीक है। और इसमें मेंशन है कि आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मिलेंगे, और ये आपको मिलेंगे भैया 8 अगस्त को। फिजिकल स्टार्ट हो रहे हैं आपके 18 अगस्त से, एडमिट कार्ड आपको इसमें मेंशन है कि 8 अगस्त को, यानी लगभग लगभग 10 दिन पहले आपको अपने एडमिट कार्ड मिलेंगे। अभी तक ये दोस्तों नोटिस जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आया है, लेकिन अब ये रियल है कि फेक है, आप जानते हैं कि जब ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं है तो एक प्रकार से अब फेक है। लेकिन जो इसमें डेट मेंशन है ना, ये आप मान के चलिए दोस्तों 99% यहां पे बिल्कुल सही है।
ठीक है दोस्तों, तो ये आप चीज अपने दिमाग में बैठा लेना। अब आपको और ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। यहां पे आप देख सकते हो 22 जुलाई 2024 डीआईजी रिक्रूटमेंट 2000 सीआरपीएफ की तरफ से। लेकिन इस नोटिस में एक गड़बड़ है कि यहां पे सिग्नेचर नहीं है। हालांकि डिजिटल सिग्नेचर होते हैं तो यहां पे डीआईजी साहब के सिग्नेचर जरूर मिलेंगे, तभी जाके आपको ये नोटिस ऑफिशियली अपलोड होगा। अब ये क्या डिपार्टमेंट से रिलीज हुआ था या किसी ने ऐसे एडिट करके बना दिया है, ये करना मुश्किल है। लेकिन ये एक चीज पक्की है कि आपके फिजिकल 15 अगस्त के बाद ही स्टार्ट होंगे। तो लगभग लगभग जो ये डेट है इसमें 18 अगस्त, ये मान के चले कि 99% सही है। तो जो भी बच्चे कांस्टेबल जीडी के एग्जाम में पास हुए हैं, अपनी फिजिकल की तैयारी को बूस्टअप कर दीजिए। और एक बात और मैं आपको यहां पे मेंशन करना चाहूंगा, इस बार जो आपके फिजिकल होंगे वो रेडियो फ्रीक्वेंसी आधारित जो डिवाइस है उस पे होंगे। उसमें क्या फर्क है दोस्तों कि इसमें एक चीज क्लियर होगी कि जितना आप दौड़ोगे ना उतना ही रिकॉर्ड आएगा। अब जैसे मान लीजिए पहले आप दौड़ते थे, भैया ये एक किलोमीटर का राउंड है, मान लीजिए पांच किलोमीटर की रनिंग है मेल के लिए दोस्तों, तो भैया पांच चक्कर हो गए, है कि नहीं। लेकिन पहले क्या होता था, जब ये डिजिटल डिवाइस नहीं था तो उस समय कुछ बच्चे मान लीजिए यहां पे कॉर्नर में भैया राउंड पे मुड़ना है तो यहां से ऐसे ना मुड़ के दोस्तों ऐसे मुड़ जाते थे, यहां पे ऐसे मुड़ गए, यहां ऐसे मुड़ गए, यहां ऐसे मुड़ गए। तो लगभग लगभग मैं कहूं कि दौड़ना तो था इनको पांच हजार मीटर, ठीक है, लेकिन कुछ बच्चे जो होते हैं शरारती टाइप के थोड़े से, तो वो मान लीजिए अड़तालीस सौ मीटर भी दौड़ रहे थे, क्योंकि हर चक्कर में अगर वो पचास मीटर भी तोड़ रहे होंगे तो लगभग लगभग दो सौ मीटर तो उन्होंने कम ही दौड़ा होगा। तो उस समय क्या था कि टाइम के अकॉर्डिंग आपको अंदर पास जो एक आप जानते हैं कि रस्सा होता है, कोई भैया टाइम जैसे और होगा रस्सा आपका ऊपर हो जाता है, तब तक जो बच्चे आ रहे हैं वो सारे पास होंगे। लेकिन इस बार क्या होगा, जो आपके आरएफआईडी बंधेगी उसमें क्लियरली मेंशन होगा कि आपने कितना दौड़ा है और कितने मिनट में दौड़ा है। मान लीजिए आपने टाइम तो 24 24 मिनट का ले लिया, लेकिन आपने दौड़ा अड़तालीस सौ मीटर है, आपको लग रहा है कि आपने कंप्लीट कर दी है दौड़। जैसे अगर आपने इस बार ऐसे ही दौड़ने की कोशिश की और आपने 24 मिनट का टाइम पूरा लिया तो आप डिस्क्वालीफाई होंगे, क्योंकि 5 किलोमीटर पूरा करना होगा। और दूसरी बात, मान लीजिए आपने 5 किलोमीटर तो पूरा दौड़ लिया, पहले क्या होता था कि भैया 24 सेकंड से पांच चार सेकंड, चौबीस मिनट से पांच चार सेकंड दस सेकंड तक देख रहे हैं कि भैया बच्चा दौड़ रहा है, तो वहां से बुलाते थे आजा आजा दौड़ ले दौड़ ले दौड़ ले, है ना, टाइम होने वाला, देखा होगा आपने। लेकिन इस बार नहीं, ऐसा नहीं होगा।
इस बार अगर आपने 24 मिनट से अगर 0.1 सेकंड भी एक्स्ट्रा लिया तो आप भैया डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखना, ठीक है। पहले क्या होता था, जब डिजिटल डिवाइस नहीं थे तो थोड़ा बहुत उन्नीस इक्कीस चल जाता था, अब नहीं चलेगा एक परसेंट भी। तो इसके लिए जरूरी है आपको अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। अभी आपके पास लगभग मान के चलिए कि भैया आज 24 जुलाई हुए, 18 तारीख से होंगे, तो लगभग 24 से 25 दिन का टाइम है, आराम से आप फिजिकल प्रिपेयर कर सकते हो, आराम से अपनी तैयारी कीजिए, ठीक है। डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, लेकिन सावधान रहना जरूरी है, सतर्क रहना जरूरी है, क्योंकि आपने दिल्ली पुलिस में भी देखा होगा दोनों भर्तियां, ठीक है। हालांकि उसमें छह मिनट का टाइम है, लेकिन मैं टाइम पे नहीं जा रहा, मैं जा रहा हूं कि आपका जो डिजिटल डिवाइस है उसका कितना महत्वपूर्ण यहां पे जो इंपॉर्टेंस होती है वो है दोस्तों, ठीक है। तो आपको कंप्लीट दौड़ना पड़ेगा पांच किलोमीटर भी, और आपको टाइम भी कम ही लेना पड़ेगा, टाइम के अंदर आना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये डेट आप अपनी मान के तैयारी कीजिए, लगभग लगभग 99% आपकी ये डेट बिल्कुल सही है, तैयारी में लगे रहिए, ठीक है दोस्तों। और बेस्ट ऑफ लक। जैसे कोई आप ऑफिशियल नोटिस आएगा तो हम आपके साथ लाइव जुड़ेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।